अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम अली है और ये है वीवो का v29 अब तक का V सीरीज का सबसे पावरफुल और एलिगेंट फोन होने वाला है। पाकिस्तानी मार्केट में इसको लॉन्च किया जा रहा है, तो आज की इस वीडियो में इसको करते हैं अनबॉक्स और देखते हैं कि v29 हमें क्या ऑफर करता है और रिटेल प्राइस क्या आ सकती है और v29 के साथ हमारा फर्स्ट इंप्रेशन कैसा निकल कर आता है। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब के साथ नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। अब मैं आपको ज्यादा बोर नहीं करता, वीडियो शुरू करते हैं। ओके जी दोस्तों, सबसे पहले करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। अनबॉक्सिंग एक्सपीरियंस की बात करते हैं तो भाई V29 with aura light box के ऊपर ही देखने को मिल जाता है। वीवो की ब्रांडिंग है, जिस वेरिएंट की पाकिस्तान में एक ही वेरिएंट लॉन्च होगा, बारह जीबी दो सौ छप्पन जीबी, और ये ब्लू वाला कलर है, इसमें आपको ब्लैक कलर भी देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर बॉक्स को कर लेते हैं रैपर कट। रैपर कट करने के बाद बॉक्स ओपन करते हैं तो सबसे ऊपर हमें डिवाइस मिल जाती है, डिवाइस को निकाल कर रखते हैं साइड पर। फिर मिलता है एक one M M T P U case, जो कि सिलिकॉन केस है, which is very good thing, क्योंकि नए फोन जितने भी आते हैं मार्केट में फौरन से केस नहीं मिलता। उसके अलावा यहाँ पर मैनुअल गाइड्स देखने को मिल जाती हैं और उसके बाद मिलती है type A to type C वाली एक केबल, और फिर मिलता है हमें एक सिम इजेक्टर टूल जो कि काफी खूबसूरत बनाया जाता है। उसके अलावा यहाँ पर बॉक्स में एक हमें चार्जर देखने को मिल जाता है। चार्जर की रेटिंग की बात करते हैं तो ये 80 वॉट का फास्ट चार्जर है जो कि फ्लैश चार्जिंग के साथ आता है, और यहाँ बॉक्स में कुछ देखने को नहीं मिलता। तो डिवाइस को लाते हैं सामने, रैपर में से निकालते हैं, फोन को करते हैं एक्टिवेट और करते हैं कुछ यूज करने के बाद इंप्रेशन की बात। वेल दोस्तों, फोन को हम लोग एक्टिवेट कर चुके हैं और सबसे पहले इस फोन की लुक की बात करते हैं तो भाई पूरी की पूरी फ्लैगशिप लुक देखने को मिल जाती है। और v29 जो है ना, ये V सीरीज का अब तक से सबसे ब्यूटीफुल फोन होने वाला है। रियर ग्लास बिल्ड क्वालिटी है जो कि थोड़ा सा कर्व्ड है, और भाई इतना बड़ा फोन होने के साथ यहाँ पर जो थिकनेस है वो लिटरली आपको 7.5 mm की मिलती है, थिन फोन मिलता है। और वेट की बात करोगे तो इस फोन के अंदर विदाउट सिलिकॉन केस 190 ग्राम से नीचे नीचे का वेट मिलता है, और जब सिलिकॉन केस लगाओगे तो 204, 205 ग्राम का वेट आता है। तो वेट इंप्लीमेंट भी अच्छा है, इन हैंड फील पूरी की पूरी प्रीमियम फील की आती है। प्रीमियम फ्रंट और बैक जो है ना थोड़ा सा कर्वी है, जिसकी वजह से इन हैंड फील अच्छी आती है। बटन प्लेसमेंट्स और पोर्ट्स की बात करते हैं तो एक साइड पर वॉल्यूम रॉकर कीज और साथ ही आपको ऑन ऑफ की देखने को मिल जाती है। ऊपर वाली साइड पर एक माइक है जहां पर प्रोफेशनल फोटोग्राफी या पोर्ट्रेट्स को जो है मेंशन किया गया है और ये अलग से एक कलर टिंट दिया गया है। बॉटम की साइड पर आपको मिलती है एक सिम जैकेट जहां पर दो सिम्स की सपोर्ट है, मेमोरी कार्ड एक्सटेंडेबल यहां पर नहीं मिलता। उसके साथ माइक लगाया गया है, फिर टाइप सी की कनेक्टिविटी है और एक स्पीकर ग्रिल देखने को मिल जाती है। आईपी रेटिंग IP68 की रेटिंग भी इस फोन में देखने को मिल जाती है, which is very good thing, जो कि हमें आजकल बहुत कम फोन में मिलती है, तो यहाँ पर ये चीज भी देखने को मिल जाती है। इन एंड फील अच्छी है। और ये जो ब्लू कलर है ना भाई, यहाँ पर जो ये टेक्सचर डाला है ना, ये माउंटेन वाला, ये काफी खूबसूरत लगता है। वीवो की ब्रांडिंग, कैमरा मॉड्यूल बड़ा सा हमें देखने को मिल रहा है, जहां पर हमें दो बड़े बड़े कैमराज और एक ओरा लाइट मिल रही है। फ्लैश लाइट अलग से है और ओरा लाइट के तो भाई यहाँ पर एक नेक्स्ट लेवल ही यूटिलिटी होने वाली है, जिसकी आगे चल के बात करते हैं। और साथ के साथ यहाँ पर हमें एक तीसरा सेंसर भी देखने को मिल जाता है। तो डिजाइन वाइज तो मुझे लगता है कि भाई काफी खूबसूरत और प्रीमियम फील करने वाला है, और इन हैंड फील वैसी है जैसे कि वीवो का X60, X60 Pro वगैरह और हमें जो X80 मिलते रहे, इन हैंड फील तो पूरी की पूरी वही आ रही है। बस बैक जो है ना वो स्मजेस नहीं पकड़ती, हालांकि ग्लॉसी लुक में है, स्मजेस कोई पकड़ती हुई नजर नहीं आई। लेकिन वहीं पर बात करते हैं इस फोन के डिस्प्ले की, तो यहां पर मैं ये कहूंगा कि we series में एक अलग ही पर्सपेक्टिव डाल दिया वीवो ने। यहाँ पर एक Curved Display मिलता है 6.78 इंचेस का और ये 2K का डिस्प्ले है, 1280 बाय बाय 800 के यहाँ पर हमें जो है ना रेजोल्यूशन देखने को मिलेगी। और जो बेजल्स हैं काफ़ी मिनिमल साइज के हैं और साइड बेजल्स के देखोगे तो भाई आपको यहाँ पर फील बिल्कुल भी नहीं होंगे। और एज है तो यहाँ पर ज़रा प्रीमियम फील आती है इस फोन की। फ्रंट साइड पर स्कॉच सेंसेशन की बिल्ड क्वालिटी है, प्रोटेक्शन लगाई गई है। उसके साथ साथ यहाँ पर हम लोग कुछ और चीज़ों की बात करते हैं विजुअल एक्सपीरियंस की, तो डे लाइट विजिबिलिटी काफ़ी बेटर है, थाउजेंड से ऊपर ऊपर का पीक ब्राइटनेस निट्स मिलता है। इसी तरीके से H D R ten plus को ये सपोर्ट करता है और सबसे अच्छी बात यह कि टेन बिट कलर्स की सपोर्ट लेके आता है, मतलब आपको विजुअल एक्सपीरियंस तो बहुत बेटर होने वाला है। यूट्यूब का कंटेंट कंज्यूम करना हो, नेटफ्लिक्स करना हो, वाइड वन एल वन की सपोर्ट है, तो एच डी आर कंटेंट आप कंज्यूम कर सकते हो। ऑन द फर्स्ट इंप्रेशन जो टच रिस्पॉन्स है वो भी मुझे ठीक ठाक देखने को मिला है। उसके साथ साथ ही जो बेजल्स हैं वो भी मिनिमल साइज के देखने को मिल रहे हैं। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता है which is which is working very quick, और साथ के साथ ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी ट्वेंटी फोर आवर्स का मिलता है और आपको यहाँ पर ढेर सारी एनिमेशन ऑलवेज ऑन डिस्प्ले को लेकर देखने को मिल जाती है। तो डिस्प्ले के हिसाब से भी यहाँ पर काफी बड़ी इंप्रूवमेंट है। वी सीरीज में अगर हम लोग देखते हैं पूरा का पूरा फ्लैगशिप एक्सपीरियंस डिस्प्ले के साथ होता है और आई थिंक कि वीवो के वी सीरीज का ये पहला फोन है जो कि टू के के डिस्प्ले के साथ हमें देखने को मिल रहा है। और भाई हार्डवेयर की बात करते हैं तो one of my favourite hardware अब हमें इस फोन में देखने को मिलेगा और ये Snapdragon 778G के साथ आता है, 2.4 गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड लेके आता है, एड्रीनो 640 का जीपीयू है। अच्छी बात यह है कि ये वाला हार्डवेयर स्नैपड्रैगन 855 तक के हार्डवेयर को जो है ना कंपीट करता है, क्योंकि मैंने बहुत सारे फोन में एक्सपीरियंस किया है, तो यहाँ पर काफी तगड़ा हार्डवेयर देखने को मिल रहा था। Out of the box Android 13 और फनटच और ओएस 13 देखने को मिल रहा है। बारह GB RAM L P D D R four X के साथ आता है, यू एफ एस 2.2 की स्टोरेज जो कि दो सौ छप्पन जीबी के साथ आता है, रीड और राइट की स्पीड भी अच्छी देखने को मिलेगी। और फनटच ओएस की बात करते हैं तो काफी हद तक ब्राइटर लुक लेके आता है और साथ के साथ यहाँ पर आपको ना आधा स्टॉक एंड्रॉइड और आधा फनटच ओएस मिलता है, विच इज वेरी ऑप्टिमाइज। मतलब मैं वीवो के फोन में मैंने कभी बग्स नहीं देखे। प्री इंस्टॉल कुछ एप्लीकेशन है जिनको आप अनइंस्टॉल कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पर जो इन रैम मेमोरी है वो भी मुझे तगड़ी फर्स्ट इंप्रेशन में देखने को मिली है। सीपीयू थ्रोटल टेस्ट मैंने रन करके देखा है, वो भी मुझे काफी तगड़ा देखने को मिला। मतलब यहाँ पर काफी कंसिस्टेंट है ये वाला फोन और डेली टास्किंग के साथ साथ हैवी टास्किंग भी हैंडल करने वाला है ये वाला हार्डवेयर। उसके साथ साथ ही अगर बेंचमार्क स्कोर्स की बात करते हैं तो ये वाला हार्डवेयर जो है ना इस फोन के इस यूआई के साथ 6 लाख से ऊपर का बेंचमार्क स्कोर्स हिट करता है। पबजी वबजी खेलनी हो तो भाई 60 F P S with hardware based gyro और यहाँ पर क्या फायर कनेक्टिविटी इस फोन की मुझे देखने को मिली है। मतलब ऑन द फर्स्ट इंप्रेशन में अगर मैं बात करूँ ना कि अगर आपने गेमिंग के लिए भी लेना है तो ये तगड़ा हार्डवेयर है, ये अच्छी तरीके से गेमिंग हैंडल कर लेता है, जहाँ पर 60 एफ पी एस का गेम प्ले भी हैंडल कर लेगा और डे टू डे के हिसाब के डे टू डे के हिसाब से अगर हैवी टास्किंग आपने करनी है वो ये वाला हार्डवेयर बड़ी तगड़े तरीके से हैंडल कर लेता है। बट इतना नहीं दोस्तों, यहाँ पर अगर कैमरा गेम की बात करते हैं तो vivo v29 इस दफा काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट लेके आता है। और आई थिंक पाकिस्तान के अंदर अगर बॉक्स पैक इंडस्ट्री को देखते हैं हम लोग, this is the only phone जो कि आपको फ्रंट साइड पर जो है ना ten eighty P sixty F P S, ten eighty P thirty F P S और फोर के थर्टी एफ पी एस जो है ना बॉक्स पैक फोन के हिसाब से ऑफर करने वाला है। मतलब फ्रंट कैमरा में भी उतनी तगड़ी वीडियोस और फोटोज रिकॉर्ड करेगा जो कि बैक कैमरा से हम लोग एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं। फ्रंट कैमरा 50 मेगापिक्सल का है और यहाँ पर ten eighty P thirty F P S, ten eighty P sixty F P S मिलता है। और अच्छी बात यह है कि फ्रंट कैमरा में भी आपको जूम का ऑप्शन मिल जाता है, 0.8 एक्स और फिर वन एक्स और जो है ना वो आपको टू एक्स जूम का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। लाइक अगर आप फ्रंट कैमरा से भी कोई व्लॉगिंग करना चाहते हो, कोई कंटेंट रिकॉर्ड करना चाहते हो, वो भी आप कर सकते हो। जहाँ पर डिटेल बहुत अच्छी है, स्टडी फेस के साथ मैंने इसको टेस्ट आउट किया। अभी इनिशियल इंप्रेशन है, इसको टेस्ट आउट मजीद करूंगा तो मजीद review भी आ जाएगा। अब बहरहाल यहाँ पर फ्रंट कैमरा काफ़ी तगड़ा है और इमेज और पोस्ट प्रोसेसिंग तो भाई काफ़ी तगड़ी आती है। और वीवो की एक पहचान यही है कि सेल्फी कैमरा में वीवो बहुत सारे ब्रांड्स को कम्पीट करता है। तो येस, मैं आज भी कहूँगा कि भाई this phone can compete easily. जो भी दो लाख रुपए के फ़ोन आते हैं बॉक्स Pakistan में, ये कम्पीट करता है अपने फ्रंट कैमरा से। फोटोज एज डिटेक्शन देखोगे, एच डी आर देखोगे, काफ़ी तगड़ा हमें देखने को मिलता है यहाँ पर। वहीं पर रियर कैमरा की बात करते हैं तो आपको 50 मेगापिक्सल का with optical image stabilization main sensor देखने को मिल जाता है। आठ मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड सेंसर है, एक दो मेगापिक्सल का सेंसर मिलता है। बट ऑप्टिकल इमेज स्टेबलाइजेशन की बात करें या रियर कैमरा की बात करें तो यहाँ भी फोर के थर्टी एफ पी एस तक की सपोर्ट है। अनफॉर्चुनेट फोर के सिक्सटी एफ पी एस होना चाहिए था तो बिल्कुल एक्यूरेट चीज हो जाती थी। बट भाई अगर ten eighty P thirty F P S, sixty F P S और अगर फोर के थर्टी एफ पी एस की बात करते हैं, आ, थोड़े से कलर को मॉडिफाई करता है, कलर्स डाल देता है बीच में, बट अगेन स्टेबलाइजेशन के हिसाब से मुझे काफी तगड़ा मिला। और यहाँ पर दो मोड मिलते हैं स्टेबलाइजेशन के, एक स्टैंडर्ड है, एक अल्ट्रा है। स्टैंडर्ड मोड पे मैंने बना के देखी है, ऑप्टिकली स्टेबलाइज नजर आया मुझे, जहाँ पर चीज़ों को इन फोकस रखता है, जो, आ, डिटेल है वो भी अच्छी है, कलर थोड़े से सेचुरेटेड कर देता है, कलर डाल देता है बीच में, ये चीज़ मुझे देखने को मिली है। बाकी ओवरऑल वीडियोग्राफी के हिसाब से काफ़ी तगड़ा है। फ्रंट और बैक से बुके वीडियो ten eighty P twenty four F P S पर ये रिकॉर्ड करता है। सिनेमैटिक वीडियोस बनानी हो तो काफ़ी तगड़ी देखने को मिलेंगी और इसके अंदर भी वो चीज़ मिलती है। मतलब अगर आप थोड़ा सा चेहरा टर्न करोगे, <laughs> आपके बैक साइड में अगर कोई और पर्सन है तो उसको ये फोकस करता है और फोकस शिफ्टिंग इस फोन का मुझे काफ़ी ज़बरदस्त देखने को मिला है। अब फोटोज़ की अगर बात करते हो तो यहाँ पर आपको जो है ना वो एच डी आर मोड काफ़ी ऑप्टिमाइज नजर आएगा। अल्ट्रा वाइड सेंसर थोड़ी सॉफ्ट डिटेल प्रोवाइड करता है, बट main sensor की बात करते हैं तो काफ़ी अच्छी डिटेल रिकॉर्ड कर लेता है। अगेन यहाँ भी आपको जो है ना वो टू एक्स का ऑप्शन मिलता है जहाँ पर डिटेल बड़ी तकलीफ मिलेगी। और पोर्ट्रेट्स की बात करते हो तो ये फोन वन एक्स पे तो पोर्ट्रेट अच्छे खींचता ही खींचता है, बट भाई यहाँ पर टू एक्स का ऑप्शन पोर्ट्रेट में भी मिलता है। मतलब ये एक सॉफ्टवेयर के थ्रू काम करेगा, बट टू एक्स के बाद आपको रेडी टू ईट वाली पिक्चर मिल जाती है। आप कहीं भी शेयर करना चाहो तो लाइक वाली जो सीन है ना वो मिलेंगे। और भाई कैमरा जो एक्सपीरियंस है ना उसको एनहांस करने के लिए अब रियर साइड पर ये ओरा लाइट मिलती है, जिसका केल्विन, जिसके जो इंटेंसिटी है आप चेंज कर सकते हो, वार्म करना हो आपने इसको कूल करना है वो भी कर सकते हो। और ये काफी ज्यादा हेल्पफुल है खासकर आजकल के टाइम में। मतलब अगर अंधेरे में कोई पिक्चर कैप्चर करनी है, कहीं पर लो लाइट कर रहे हो तो कोई किसी प्रोजेक्ट, प्रोडक्ट की डिटेल लेनी है तो वो भी आप कर सकते हो। फ्लैश लाइट से भी आप ले सकते हो तस्वीर, लेकिन फ्लैश लाइट से थोड़ा सा नॉइज आ जाता है हमेशा से पिक्चर्स में। तो यहाँ जो सॉफ्ट लाइट है, ओरा लाइट है, ये काफी ज्यादा काम आती है, स्पेशली इन लो लाइट, या अगर आप फोटोग्राफी बहुत ज्यादा करते हो तो ओरा लाइट वाला सीन भी इस फोन के अंदर एक नेक्स्ट लेवल हमें देखने को मिलता है। और इस दफा तो आपको बहुत सारी लट्स मिलती हैं। अगर आपने वीडियोस को रिकॉर्ड की, आप सिनेमैटिक लट्स डालना चाहते हो तो वीवो के इस फोन में लट्स भी प्रोवाइड की गई हैं, तो आपको रेडी टू ईट वाला जो है ना वो सारा सिलसिला एक ही फोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। कैमरा ऐप में बहुत सारी ऑप्शन डाल दी गई हैं, जहां पर कुछ एक्शन मोड भी मिलता है। एक्शन मोड से कोई बच्चा बच्चा खेल रहा है या अगर कोई फास्ट आपको कोई पिक्चर कैप्चर करनी है एक्शन वाली, वो भी आप कर सकते हो। एस्ट्रो मोड मिलता है, काफ़ी सारे मोड है जो कि इसके कैमरा review में हम लोग जरूर कवर करेंगे। But on the first impression I really like this camera. अगर पोर्ट्रेट्स की बात करते हो, वीडियोस की बात करते हो, तो काफ़ी हद तक बहुत सारे फ़ोन्स को ये टक्कर देने वाला है। आपको इसका कैमरा कैसा लगा कैसा नहीं, do let me in comment section. और लो लाइट में भी इसकी परफॉर्मेंस काफ़ी तगड़ी है जो कि हम बहुत डिटेल में कैमरा review में कवर करने वाले हैं। तो कैमरा कैटेगरी में मुझे काफ़ी इंप्रेस किया है इस फोन ने। उसके अलावा यहाँ पर सिंगल स्पीकर मिलता है, ये कौन मैं कहूँगा डुअल स्पीकर होता तो ज़्यादा बेहतर हो सकता था। बाकी कुछ कैरियर एग्रीगेशन की बात करते हैं तो फोर जी प्लस हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है और call connectivity on the first impression very accurate, और कोई भी यहाँ पर जो है ना इंटरनेट की स्पीड वाला इशू देखने को नहीं मिल रहा। बैंड्स हमें फाइव जी के भी ज़्यादा देखने को मिलते हैं और सारी चीज़ों को हैंडल करती है इस फोन की छियालीस सौ एम एच की बैटरी और एटी वॉट की ये फास्ट चार्जिंग लेके आता है। एन एफ सी भी मिलता है इसके अंदर और एटी वॉट फास्ट चार्जिंग की अगर बात करते हो तो लिटरली कुछ तीस पैंतीस मिनट में फोर्टी सिक्स हंड्रेड एम एच को इजीली फुली चार्ज कर देता है। और बैटरी टाइमिंग की बात करते हैं तो इनिशियल इंप्रेशन में सात घंटे का तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ इसे स्क्रीन ऑन टाइम अगर ब्राइटनेस मैं नॉर्मल रखता हूँ। बाकी ओवरऑल जो यूजेज के साथ review आएगा कुछ ही दिनों में आफ्टर सम डेज, उसको ज़रूर आपने चेक कर लेना है। ये फ़ोन है Vivo V29 which is redefined phone on V series, और लास्ट ईयर हम लोगों ने सिर्फ ई सीरीज ही देखी थी, अब हमें जो है ना इनका नंबर सीरीज आता हुआ मिल रहा है। पाकिस्तानी मार्केट की बात करते हैं तो ये वाली जो अनबॉक्सिंग है ये लॉन्च इवेंट से एक दो दिन पहले रिकॉर्ड हो रही है कहीं पर। आ, प्राइस का एग्जैक्ट फिगर तो मुझे नहीं दिया, लेकिन जो मैं स्पेसिफिकेशन देख रहा हूँ और जो डॉलर रेट अभी फिलहाल पाकिस्तान में है, मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा हूँ एक लाख चालीस से पचास हज़ार रुपये की प्राइस हो सकती है इस फोन की। पाकिस्तान में ज़रा टैक्सेशन वाले मामला भी हैं। जैसे ही प्राइस कंफर्म होगी, टाइटल यहाँ मैं आपको जो है ना कमेंट सेक्शन में पिन कर दूंगा। आपका जो भी ओपिनियन हो प्राइस के बारे में या फोन के बारे में, do let us in comment section. और आप इस फोन को किसी फोन के साथ कंपेयर भी करना चाहते हो, कमेंट सेक्शन में इजीली अपनी राय को शेयर कर सकते हो। बस आज की वीडियो में इतना ही, मुलाकात होगी नई वीडियो में किसी नई अनबॉक्सिंग, किसी नए review, किसी नए कंपैरिजन के साथ। तब तक मुझे दें इजाजत। मैं हूं अली अब्बास mastech से, पाकिस्तान पाइंदाबाद, अल्लाह हाफिज़।